Hello friends, welcome to my study feed of physical education channel. दोस्तों, यह न्यू प्रैक्टिस सेट का चौंतीसवां वीडियो है। जैसा कि मैं डेली बेसिस पर आपको M P U R two three U P T G T P G T U P L T grade B P S C T R E four and सभी Physical Education कंपटीशन एग्जाम के लिए डेली बेसिस पर प्रैक्टिस करा रही हूँ। तो दोस्तों, डेली बेसिस पर प्रैक्टिस करने से आपको क्लियरेंस आएगी, आप किसी भी क्वेश्चंस का आंसर बहुत ही जल्द कम से कम समय में दे देंगे, क्योंकि टाइम एग्जाम में कम पड़ जाता है, समझने में देर लगता है। तो डेली बेसिस पे आप प्रैक्टिस करते रहिए और मेरे साथ जुड़े रहिए, और जब भी वैकेंसी आए आपका एक सीट उसमें ज़रूर रहे। तो दोस्तों, जैसा कि आ, कमेंट में आया था कि B P S C T I three का जो कट ऑफ है उस पर वीडियो बनाइए, तो मैं संडे को उस पर वीडियो बना दूंगी और जल्दी ही उसका रिजल्ट भी आने वाला है। तो चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन नंबर वन है, शारीरिक शिक्षा क्या है? What is physical education? तो दोस्तों, शारीरिक शिक्षा यानी शरीर संबंधी विभिन्न क्रियाओं से इसका मतलब है, ठीक है। शारीरिक मतलब होता है शरीर संबंधी विभिन्न क्रिया, और शिक्षा का अर्थ होता है सुव्यवस्थित ढंग से निर्देश या प्रशिक्षण, यानी जीवन की क्रमबद्ध ढंग से तैयारी या किसी कार्य विशेष के लिए दिया जाने वाला दिशा निर्देश से है। यानी कि शारीरिक शिक्षा का अर्थ हुआ शरीर, शारीरिक शिक्षा का अर्थ क्या हुआ? शारीरिक क्रियाओं का सुव्यवस्थित ढंग से अध्ययन, ठीक है। और कई बार इसे शारीरिक प्रशिक्षण, खेल, शरीर संस्कृति, स्वास्थ्य शिक्षा और मनोरंजन समझा जाता है। तो इस निष्कर्ष के अनुसार दोस्तों, शारीरिक शिक्षा क्या है? शारीरिक शिक्षा वह शिक्षा है जिसका संबंध शारीरिक क्रियाओं से होता है और जिस शिक्षा के माध्यम से किसी व्यक्ति विशेष का सर्वांगीण विकास संभव होता है, इसी को शारीरिक शिक्षा कहते हैं। तो यहाँ पे इसके अनुसार राइट आंसर हो जाएगा आपका शारीरिक प्रशिक्षण, physical training. Question number two है, फिजिकल फिटनेस क्या है? तो दोस्तों, जैसा कि मैंने कई बार इसकी परिभाषा बताया हुआ है कि daily routine work without any fatigue, ठीक है, डेली के टास्क को, कार्य को बिना थके संपन्न करना और आपत्ति काल के लिए एक्स्ट्रा एनर्जी भी बचा रहना, इसको हम फिजिकल फिटनेस कहते हैं। तो यहाँ पे ये हो जाएगा। तो फिजिकल फिटनेस भी क्या होता है? हमारे जो कार्डियो रेस्पिरेटरी एंडोरेंस जो होता है, हमारे हृदय की और जो हमारे रक्तवाहिनियों की, फेफड़ों की क्षमता जो होती है वह बढ़ जाती है, जिससे हमको देर तक, देर से थकान होती है। तो शरीर की आंतरिक शक्तियों की क्षमता आपका जो है वो फिजिकल फिटनेस के अंतर्गत आएगा। The capacity of one's inner strength, ठीक है, तो किसी की अंतः शक्तियों की क्षमता यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा।
यानी कि शरीर की फिटनेस को बनाए रखने के लिए व्यायाम आवश्यक है डेली बेसिस पे। एंड व्यायाम से मांसपेशियां जो है फ्लेक्सिबिलिटी रहती हैं, उसकी कार्य क्षमता बढ़ता है और शरीर स्वस्थ, हष्ट-पुष्ट और स्फूर्तिवान एजिलिटी बढ़ता है, शक्ति की क्षमता में वृद्धि होती है, जिससे व्यक्ति की फिटनेस का पता लगाया जाता है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, स्वास्थ्य के लिए अच्छा पोषण क्यों जरूरी है? Why is good nutrition important for health? दोस्तों स्वास्थ्य के लिए अच्छा पोषण, क्योंकि पोषण से ही, न्यूट्रिशन से ही हमारा जो स्वास्थ्य होता है, हमारा शारीरिक, मानसिक सभी प्रकार के विकास होता है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा सर्वांगीण विकास। ठीक है, जैसा खाए अन्न वैसा रहे मन, ऐसा कहा भी गया है। तो वह भोजन जिसमें शरीर की वृद्धि एवं स्वस्थ रहने के लिए आवश्यक सभी पोषक पदार्थ एवं निश्चित अनुपात में उपस्थित हो, उसे हम बैलेंस डाइट यानी संतुलित आहार कहते हैं। जैसे कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन, खनिज लवण, जल, जिस भोजन में सभी उचित मात्रा में विद्यमान हो उसको हम बैलेंस डाइट यानी कि संतुलित आहार कहते हैं। संतुलित भोजन की दृष्टि से भोजन की मात्रा तथा उसकी गुणवत्ता दोनों ही महत्वपूर्ण है। यदि इन दोनों की पूर्ति नहीं होती है तो वह कुपोषण की स्थिति में आ जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर है, हृदय के निर्गत का सामान्य मान क्या है? What is the normal value of cardiac output? तो दोस्तों कार्डियक आउटपुट क्या होता है? एक मिनट में जितना जो हृदय का बाएं अलिंद जो है रक्त को पंप करता है धमनियों की तरफ, महाधमनी की तरफ, शरीर के अंगों की तरफ, उसे हम कहते हैं कार्डियक आउटपुट। तो एक मिनट में हृदय के द्वारा जितना रक्त पंप किया जाता है उसे हम कार्डियक आउटपुट कहते हैं। तो कार्डियक आउटपुट ज्ञात करने का सूत्र होता है स्ट्रोक वॉल्यूम गुणे हार्ट रेट। ठीक है, तो स्ट्रोक वॉल्यूम गुणे हार्ट रेट। ठीक है, तो स्ट्रोक वॉल्यूम गुणे हार्ट रेट। तो स्ट्रोक वॉल्यूम किसे कहते हैं? हृदय की एक धड़कन में, ठीक है, हृदय की एक धड़कन में जितना रक्त बाएं निलय से यानी लेफ्ट वेंट्रिकल से शरीर की तरफ यानी कि महाधमनी की तरफ फेंका जाता है उसे हम स्ट्रोक वॉल्यूम कहते हैं, जिसका मान होता है सत्तर एम एल। कितना होता है? सत्तर एम एल। और हार्ट रेट प्रति मिनट कितना होता है? बहत्तर। और सत्तर और बहत्तर का गुणा करेंगे तो आपका आंसर आएगा पाँच हज़ार चालीस एम एल। यानी कि आपका सामान्य जो है कार्डियक आउटपुट एक मिनट में कितना होगा? तो पाँच दशमलव जीरो चार लीटर। ठीक है, पाँच दशमलव जीरो चार लीटर प्रति मिनट आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए।
क्वेश्चन नंबर फाइव है, पुरुष त्रिकूद में टेक ऑफ बोर्ड और अखाड़े के बीच की दूरी होती है। In men's triple jump the distance between the take off board and the area, जो लैंडिंग एरिया होती है, ठीक है, ये आपका टेक ऑफ, ये आपका जो रनवे है, फिर यहाँ पे टेक ऑफ बोर्ड रहता है, फिर यहाँ पे आपका लैंडिंग एरिया होता है। तो इसके और इसके बीच की जो डिस्टेंस होती है वो तेरह मीटर होती है। कितनी होती है? पुरुषों के लिए तेरह मीटर और महिलाओं के लिए ग्यारह मीटर। याद रखिएगा, ट्रिपल जंप में जो टेक ऑफ बोर्ड से अखाड़े यानी कि लैंडिंग एरिया की दूरी होती है, पुरुषों के लिए तेरह मीटर, महिलाओं के लिए ग्यारह मीटर। ठीक है, तो तेरह मीटर यहाँ पे राइट आंसर होगा। ठीक है, लैंडिंग एरिया जो होती है वो नौ गुणे, ठीक है, नौ गुणे two point seven five metre होती है, यानी नौ नौ मीटर लंबा होता है और two point seven five metre चौड़ा। जो रनवे होती है उसकी जो लंबाई होती है चालीस से पैंतालीस मीटर और रनवे की चौड़ाई जो है वन पॉइंट टू टू से वन पॉइंट टू फाइव मीटर होती है। ठीक है, और ट्रिपल जंप में हम प्लास्टिसाइन इंडिकेटर इसमें नहीं होता है, जबकि लॉन्ग जंप में प्लास्टिसाइन इंडिकेटर बोर्ड भी होता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, निम्न में से किस खाद्य पदार्थ में एक संतुलित आहार के लगभग सभी तत्व निहित होते हैं? तो आप सबको पता है, which are the following food items contains almost all of the elements of balance diet. तो दोस्तों ये होता है हमारा मिल्क यानी कि दूध। ठीक है, एक ऐसा आहार है जिसमें पूर्ण आहार यानी कंप्लीट डाइट इसको कहा जाता है, जो कि मनुष्य की सभी अवस्थाओं के लिए संपूर्ण माना जाता है, संपूर्ण भोजन है। दूध में संतुलित आहार के लक्षण सभी तत्व निहित है। इसमें लगभग सत्तासी प्रतिशत जल होता है। इसके अलावा इसमें वसा, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, कैल्शियम, पोटेशियम इत्यादि भी समुचित मात्रा में पाए जाते हैं, इसलिए इसको कंप्लीट डाइट यानी कि पूर्ण आहार कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, शिवांती गोल्ड कप किस खेल से संबंध रखता है? तो दोस्तों शिवांती गोल्ड कप जो है वॉलीबॉल खेल से संबंध रखता है। शिवांती गोल्ड कप किससे संबंध रखता है? वॉलीबॉल गोल्ड से गेम से संबंध रखता है। वॉलीबॉल से अन्य जैसे कि पुरुष के लिए Mappa Kattu trophy and M M Joseph trophy, Purnima trophy महिला के लिए, ठीक है, Indira S Pradhan, Shivanti gold cup and super challenge cup आदि इससे संबंधित हैं। क्वेश्चन नंबर एट है कि डेविस कप किस खेल से जुड़ा है? Davis cup is associated with which sports? तो दोस्तों जो डेविस कप है वह आपका लॉन टेनिस से जुड़ा हुआ है। किससे जुड़ा हुआ है डेविस कप? लॉन टेनिस से।
डेविस कप लॉन टेनिस से जुड़ा हुआ है। इसमें इसके अलावा और इसमें Mercedes cup and Wimbledon trophy, French Open, Australian Open and Wittmann Antwerp, Edgbaston cup, Heineken trophy, Hopman cup, Gaffar cup आदि, राजेंद्र प्रसाद कप आदि इससे संबंधित है। क्वेश्चन नंबर नाइन है कि स्वास्थ्य एवं व्यायाम वैज्ञानिकों के अनुसार स्वस्थ रहने के लिए कम से कम कठिन व्यायाम जरूरी है। तो दोस्तों स्वस्थ रहने के लिए वैज्ञानिकों के अनुसार आधा घंटा प्रतिदिन और सप्ताह में तीन दिन आपको एक्सरसाइज करना, व्यायाम करना जरूरी है स्वस्थ रहने के लिए। आधा घंटा एक दिन में और सप्ताह में तीन दिन, ठीक है। यानी कि शरीर में सभी अंगों को में उचित रक्त संचार, ब्लड सर्कुलेशन आवश्यक है, क्योंकि शरीर की प्रत्येक कोशिका में निरंतर ऊर्जा क्षय होती रहती है। अतः पुनः ऊर्जा निर्माण के लिए कोशिकाओं को निरंतर ऑक्सीजन की आवश्यकता रहती है। नियमित आधे घंटे के व्यायामों से शरीर में रक्त संचार, ब्लड सर्कुलेशन संबंधी रुकावटें दूर होती रहती हैं और रक्त जो कि ऑक्सीजन का वाहक है, शरीर के प्रत्येक अंग की कोशिका को ऑक्सीजन की आपूर्ति सुगमता से करता रहता है, जिससे शारीरिक स्वास्थ्य अच्छा रहता है। इसलिए कम से कम आधा घंटा यानी तीस मिनट एक दिन में और सप्ताह में तीन दिन का कठिन व्यायाम शरीर को स्वस्थ रखने के लिए सहायक होता है। क्वेश्चन नंबर दस है कि मानव शरीर में कितने प्रकार की जोड़ पाई जाती हैं? How many types of joints are there in the human body? तो दोस्तों हमारे शरीर में तीन प्रकार के ज्वाइंट्स पाए जाते हैं, आप सबको पता है। कौन कौन से तीन प्रकार के? अचल संधि, चल संधि और अर्धचल संधि। तो अचल संधि को हम कहते हैं fix joint, fibrous joint, synarthrosis joint, immovable joint. और अर्धचल संधि को हम, जैसे कि अचल संधि के अंतर्गत हमारा खोपड़ी का जोड़ जिसे हम सुचर जोड़ ज्वाइंट कहते हैं, हमारे दांतों का ज्वाइंट जिसे हम पेग एंड सॉकेट ज्वाइंट कहते हैं, और एंटीरियर टिबिया फिबुला ज्वाइंट जिसे हम सिंडोमेसिस कहते हैं आता है। दूसरा होता है अर्धचल संधि जिसे हम strictly movable joint, cartilaginous joint, amphiarthrosis joint आदि नामों से जानते हैं। इसमें हमारा जो आ, आपका इंटर वर्टिब्रल ज्वाइंट यानी कि रीढ़ की हड्डी आ जाता है अर्धचल संधि के अंतर्गत, और हमारा रिब्स आ जाते हैं, और हमारा टेल बोन के पास का जो कूल्हे का सबसे निचला वाला हिस्सा प्यूबिक सिम्फेसिस आता है। तीसरा संधि होता है चल संधि जिसे हम freely movable joint, synovial joint, diarthrosis joint के नाम से जानते हैं, जिसमें गति करने में सहायक होते हैं। दो या दो से अधिक यानी तीन तलों में से किसी भी तल में गति होती है। ये छह प्रकार का होता है, मैंने अच्छे से बताया हुआ है। Gliding joint, ball and socket joint, hinge joint, condyloid joint, pivot joint, saddle joint.
क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, एथलीट मीट का फील्ड इवेंट क्या है? मीटर नहीं है यहाँ पे, मीट है। तो फील्ड इवेंट में कौन कौन से आते हैं दोस्तों? यहाँ पे पूछा है एथलीट मीट का फील्ड इवेंट क्या है। तो फील्ड इवेंट में हमारा जंपिंग एंड थ्रोइंग इवेंट आता है। तो थ्रोइंग इवेंट के अंतर्गत हमारा shot put, hammer throw, discus throw and javelin throw आता है। एंड जंपिंग के अंतर्गत long jump, high jump, triple jump and pole vault आता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे सौ मीटर, ठीक है, बाधा दौड़, रिले या ट्रैक की प्रतियोगिता है, जबकि लंबी कूद यानी लॉन्ग जंप जो है एक फील्ड इवेंट की जो है जंपिंग इवेंट है। क्वेश्चन नंबर बारह है, डेकाथलॉन में कितनी स्पर्धाएं होती हैं? तो डेकाथलॉन में कितनी स्पर्धाएं होती हैं दोस्तों? तो डेकाथलॉन पुरुषों के लिए होता है, इसमें दस स्पर्धाएं होती हैं और इसमें चार ट्रैक और छः फील्ड इवेंट होते हैं। और दोस्तों इसको मैंने डेकाथलॉन, हेप्टाथलॉन, पेंटाथलॉन, ट्राइथलॉन इन चारों को मैंने डिटेल में अच्छे से बताया हुआ है। एथलेटिक्स Playlist में जाइए और वहाँ पे ट्रिक के साथ देखिए, जो हमेशा के लिए आपको याद हो जाएगा। तो दो दिनों में दस इवेंट्स होता है, दो दिनों में संपन्न होता है, पाँच प्रथम दिन और दूसरा दिन पाँच। प्रथम दिन पाँच इवेंट होता है, सौ मीटर दौड़, लंबी कूद, शॉर्ट पुट, ऊंची कूद, चार सौ मीटर दौड़। और दूसरे दिन पाँच इवेंट होते हैं, एक सौ दस मीटर बाधा दौड़, discus throw, pole vault, javelin throw and पंद्रह सौ मीटर दौड़। क्वेश्चन नंबर तेरह है, एक क्रिकेट पिच की लंबाई कितनी होती है? तो दोस्तों ये सब तो आप सबको पता है कि एक क्रिकेट पिच की लंबाई कितनी होती है, पढ़ते आए हैं आप लोग। तो बाईस गज होती है। कितनी होती है? एक क्रिकेट पिच की लंबाई बाईस गज यानी कि बीस दशमलव एक दो मीटर यानी छाछठ से चौहत्तर फीट होती है। और पिच की चौड़ाई जो होती है दस फुट होती है, ठीक है। और क्रिकेट में जो बैट की लंबाई होती है अड़तीस इंच यानी छियानवे दशमलव पाँच सेंटीमीटर। और बैट की चौड़ाई होती है four point two five inch यानी कि ten point eight centimetre. Question number चौदह है कि रिले रेस में एक्सचेंज जोन की दूरी कितनी होती है? What is the distance of the exchange zone in a relay race? तो दोस्तों रिले रेस में जो होता है वो टीम स्पर्धा स्प्रिंट दौड़ के अंतर्गत आता है। इसमें प्रत्येक टीम में चार खिलाड़ी होते हैं और ये दो प्रकार का होता है, चार गुणे सौ मीटर और चार गुणे चार सौ मीटर दौड़। चार गुणे सौ मीटर का मतलब है कि चार खिलाड़ी भाग लेंगे सौ मीटर में, चार गुणे सौ मीटर, और प्रत्येक खिलाड़ी सौ मीटर दौड़ेगा। और चार गुणे चार सौ का मतलब है प्रत्येक खिलाड़ी चार सौ मीटर दौड़ेगा।
इसमें स्क्रेच लाइन जो होता है सौ सौ मीटर की दूरी पर होता है और उसी सौ सौ मीटर स्क्रेच लाइन के दस मीटर आगे या दस मीटर पीछे कुल बीस मीटर का बेटन एक्सचेंज जोन होता है, जिसमें पिछला धावक अपनी टीम के अगले धावक को बेटन पकड़ाता है। यानी कि इसमें बेटन एक्सचेंज जोन जो होता है बीस मीटर का होता है, याद रखिएगा। और इसमें एक्सेलरेशन जोन दस मीटर का होता है जो एक्सचेंज जोन के पीछे होता है। इसमें आ, अगला धावक अपने को दौड़ने के लिए प्रयोग करता है और दस मीटर पिकअप जोन होता है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, कबड्डी में जब लोना उठता है तो कितने अंक मिलते हैं? तो दोस्तों जब एक टीम अपोजिट टीम के सभी खिलाड़ियों को आउट कर देती है तो उस टीम को दो अंक का लोना मिलता है, ठीक है, दो अंक का लोना मिलता है। तो लोना का कितना अंक होता है? दो, और बोनस का एक, एक अंक होता है। जब जब अपोजिट टीम में छः खिलाड़ी हों तो वहाँ पे बोनस पॉइंट मिलता है, बोनस लाइन को पार करने पर, भले ही वो किसी को टच करके ना आए। क्वेश्चन नंबर सोलह है, भारत में खो खो कहाँ लोकप्रिय है? तो दोस्तों आप सबको पता है खो खो जन्म जो है भारत में महाराष्ट्र में हुआ है। तो भारत में खो खो जो है महाराष्ट्र में प्रसिद्ध है और इसका जन्मदाता भारत में पूना महाराष्ट्र में शुरुआत हुआ। खो खो जो है संस्कृत की शिव शब्द से बना है, जिसका अर्थ होता है खड़े हो जाओ और या खड़े हो जाओ, यानी कि उठो, खड़े हो और भग जाओ, यानी भागो, ठीक है। और खो खो फेडरेशन ऑफ इंडिया की स्थापना 1955 में हुआ था दोस्तों। अगर कहीं ऑप्शन में 1955 नहीं रहेगा तो 1960 सही हो जाएगा। अगर दोनों दोनों है साठ, उन्नीस सौ साठ, उन्नीस सौ पचपन तो उन्नीस सौ पचपन राइट होगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, 400 मीटर ट्रैक में 1.22 मीटर चौड़ी लेन का तीसरा स्ट्रेगर कितनी मीटर कितनी दूरी पर होता है? तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि जो स्ट्रेगर निकालने का सूत्र होता है 400 मीटर का, वो होता है फुल स्ट्रेगर 400 मीटर, हाफ स्ट्रेगर 200 मीटर होता है। तो फुल स्ट्रेगर 400 मीटर का स्ट्रेगर निकालने का सूत्र होता है W N minus one minus ten two pi. तो इसमें हम उस ट्रिक से नहीं, हम एक आपको ट्रिक बताए हुए थे, इस वाले वीडियो को देखिएगा एथलेटिक्स में, तो आपको पता चल जाएगा कि जो प्रथम लेन का स्ट्रेगर होता है, ठीक है, प्रथम लेन का स्ट्रेगर कितना होता है जीरो, और दूसरे लेन का कितना होता है आप सबको पता है सेवन पॉइंट जीरो फोर, ठीक है। अब सेवन पॉइंट जीरो फोर दूसरा लेन हुआ, अब इसमें बार बार आप जोड़ते जाएंगे सेवन पॉइंट जीरो फोर में, सेवन पॉइंट जीरो फोर में सेवन पॉइंट सिक्स से सिक्स सेवन जोड़ते जाएंगे। कितना जोड़ते जाएंगे? सेवन पॉइंट सिक्स सेवन कितना आ जाएगा? सात चार ग्यारह की एक, हासिल लगा एक, छः एक सात, ठीक है, और सात सात चौदह, यानी चौदह दशमलव सात एक मीटर। तीसरे स्ट्रैगर कितना आ गया? चौदह दशमलव सात एक मीटर। तो चौदह दशमलव सात एक नहीं दिया है, चार एक है, तो यहाँ पे राइट राइट आंसर बी हो जाएगा, तो चौदह दशमलव सात एक मीटर हो जाएगा। तो हर बार आप सेवन पॉइंट सिक्स सेवन जोड़ते जाएंगे तो अगले लेन का स्ट्रैगर आपको आ जाएगा, ठीक है। और उसी तरह हाफ स्ट्रैगर में 200 मीटर का होता है, पहला लेन जीरो मीटर का, दूसरा लेन three point five two metre का होता है और दूसरा लेन three point five two metre का होता है। उसी में आप आगे थ्री पॉइंट एट फोर जोड़ते जाएंगे तो 200 मीटर का सभी लेनों का आता जाएगा। क्वेश्चन नंबर अठारह है, ओलंपिक खेलों में पहली बार शपथ कब आरंभ हुआ? तो दोस्तों आप सबको पता है ओलंपिक खेलों में सबसे पहली बार शपथ जो है 1920 एंटवर्प ओलंपिक में शुरुआत हुआ और 1920 एंटवर्प ओलंपिक में भारत का जो ओलंपिक झंडा है, ओलंपिक प्रतीक चिन्ह, ओलंपिक झंडा भी फहराना स्टार्ट हुआ और सबसे पहले बार कबूतर भी छोड़े गए 1920 एंटवर्प में। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, अपने आप को स्वस्थ रखने के लिए मनुष्य को प्रतिदिन कम से कम कितने समय व्यायाम करना जरूरी है? तो दोस्तों प्रतिदिन तीस मिनट, सप्ताह में कहेगा तो तीन दिन, और प्रतिदिन तीस मिनट आपको स्वस्थ रखने के लिए अपने आप को जरूरी है तीस मिनट का एक्सरसाइज। क्वेश्चन नंबर बीस है, व्यक्ति के बहुमुखी विकास में शामिल है। तो बहुमुखी मतलब फिजिकल, मेंटल, स्पिरिचुअल, सोशल, हर प्रकार से उसका विकास हो। तो शारीरिक मानसिक विकास, सामाजिक भावनात्मक विकास, नैतिक आध्यात्मिक विकास, physical and mental development, social and emotional development, moral and spiritual development. तो यहाँ पे सभी विकास को हम कहते हैं बहुमुखी विकास, यानी सभी दिशाओं में विकास। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, सोशियोग्राम किसकी माप करने का एक साधन है? दोस्तों सोशियोग्राम क्या करता है? यह समूह के सदस्यों के बीच संबंध और आकर्षण को माप करने का एक साधन है। क्वेश्चन नंबर बाईस है, किसी व्यक्ति की उचित निर्णय लेने और आलोचनात्मक दृष्टि से विचार करने की क्षमता को हम कौन सा समझदारी कहते हैं? तो दोस्तों अगर किसी के पास उचित निर्णय लेने की शक्ति है, आलोचना करने की दृष्टि से विचार करने की शक्ति है, तो उसकी कौन सी समझदारी है? बौद्धिक समझदारी। उसकी बौद्धिक क्षमता ज़्यादा है, आईक्यू क्षमता अच्छा है, इंटेलिजेंचुअल हम उससे कहेंगे। क्वेश्चन नंबर तेईस है, पिकनिक और शरीर का एक प्रकार है, इसे किसने वर्गीकृत किया? तो pyknic is type of body who classified it. तो दोस्तों इसको क्लासिफाइड किया है क्रेस्मर ने। क्रेस्मर ने चार बॉडी टाइप बताए हुए हैं।
कौन कौन से दोस्तों? उन्होंने पिकनिक, एथलेटिक, अस्थेनिक, डायस्प्लास्टिक चार बताया है। इसमें से पिकनिक को हम गोलकाय, एथलेटिक को सुडोलकाय एंड अस्थेनिक को लंबकाय, दुबला पतला शरीर कहेंगे। जो पिकनिक होता है वो कद छोटा, चेहरा गोल, शरीर छोटा मोटा होता है, मिलनसार, बहिर्मुखी, विनोद प्रिय, आराम तलब होता है। तो यहाँ पे पिकनिक आपका क्रेस्मर ने दिया है। दूसरा होता है एथलेटिक, जो सुडौल का बॉडी होता है, जिसमें शरीर बलवान, पेशियाँ मजबूत, अस्थि पंजर सशक्त, सीना चौड़ा, शरीर का विकास संतुलित होता है। वह चुस्त फुर्तीला, जीवन के प्रति विशाल दृष्टिकोण, समाज के साथ समायोजन करने में सफल होता है। तीसरा होता है अस्थायी, जिसे हम लंबकाय कहते हैं, जो लंबे दुबले पतले आत्म शरीर वाला होता है, जो आत्मकेंद्रित, स्वप्न दृष्टा, बुद्धिजीवी, शांत, एकांत प्रिय होता है। चौथा इन्होंने बांटा है डायस्प्लास्टिक, जो उपरोक्त तीनों का मिश्रण होता है, ठीक है। और जो कि सेल्डन ने एंडोमोर्फिक, मेसोमोर्फिक, एक्टोमोर्फिक बांटा है। जो विशेषता पिकनिक के क्रेस्मर के पिकनिक का है, वही विशेषता सेल्डन के एंडोमोर्फिक का है। जो विशेषता क्रेस्मर के एथलेटिक का है, वही विशेषता सेल्डन के मेसोमोर्फिक का है। जो विशेषता क्रेस्मर के अस्थैनिक का है, वही विशेषता सेल्डन के एक्टोमोर्फिक का है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, ऐसा कार्य शरीर कार्य करने के लिए आवश्यक ऑक्सीजन की मात्रा से कम मात्रा में ऑक्सीजन की आपूर्ति कर सकता है, तो इसको किसके रूप में जाना जाता है? तो दोस्तों जितना आवश्यकता है उससे कम आपूर्ति कर पा रहा है तो ऑक्सीजन की कमी यानी अनुपस्थिति हो रहा है, तो अवायवीय कार्य इसको कहेंगे, अनएरोबिक वर्क। क्या कहेंगे? अनएरोबिक वर्क, यानी कि अनएरोबिक का अर्थ होता है ऑक्सीजन के बिना। अवायवीय या अनएरोबिक कार्य में शरीर कार्य करने के लिए आवश्यक ऑक्सीजन को मात्रा में से कम मात्रा में ऑक्सीजन की आपूर्ति करता है। इसमें व्हाइट ब्लड सेल्स ज़्यादा एक्टिव रहते हैं, स्ट्रेंथ वाले, हाई इंटेंसिटी वाले कार्य में ऐसा होता है, जबकि एंड्योरेंस वाले में आपका एरोबिक कार्य होता है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, खो खो के खेल में कितने खिलाड़ी होते हैं? How many players are there in the game of kho kho? तो दोस्तों गेम में पूछा है तो यहाँ पे नौ नाइन खिलाड़ी आपका सही माना गया है, ठीक है। तो कुल खिलाड़ी पूछेगा तो बारह, ऐसे पूछेगा तो नौ। कुल बारह खिलाड़ी होते हैं, नौ मैदान में खेलते हैं और तीन अतिरिक्त खिलाड़ी होते हैं। खो खो के ग्राउंड का जो मेजरमेंट होता है, लंबाई गुणे चौड़ाई सत्ताईस गुणे सोलह मीटर होता है वर्तमान में, पहले उनतीस सोलह था, ठीक है। और इसमें खेल की अवधि जो है दो इनिंग्स में होते हैं, नौ तीन नौ, फिर मध्यांतर छः मीटर का, फिर नौ तीन नौ मीटर मिनट, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, एक प्रशिक्षित व्यक्ति में आप क्या देख सकते हैं? What can you observe in a trained person. तो दोस्तों एक प्रशिक्षित व्यक्ति होता है तो जैसा कि आप जानते हैं कि जब एक कोई सामान्य पुरुष होता है या व्यक्ति होता है, उसका हार्ट रेट बहत्तर होता है, जो श्वसन दर होता है, बर्थ रेट, ब्रेथ रेट, वो आपका सोलह से बीस होता है, बारह से बीस होता है। बट जब कोई व्यक्ति एक्सरसाइज करता है, एक्टिविटी करता है, तो उस टाइम आपका हार्ट रेट जो है एक सौ अस्सी प्रति मिनट पहुंच जाता है और जो श्वसन दर होता है वह चालीस से पचास प्रति मिनट पहुंच जाता है। लेकिन कोई जब बार बार अभ्यास करते करते प्रशिक्षित हो जाता है तो उस अवस्था में उसकी जो हार्ट रेट होती है वह चालीस से पचास प्रति मिनट हो जाता है और श्वसन दर आठ से दस हो जाता है। और इस कारण वो आराम आराम से सांस लेता है, जिससे उसमें लंबे समय तक कार्य करता है तो भी नहीं थकता है, धीमी थकावट होती है। एक प्रशिक्षित व्यक्ति में आप धीमी थकावट देख सकते हैं, स्लो फटीग। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, स्किन फोल्ड कैलिपर मापता है। तो आप सबको पता है स्किन फोल्ड कैलिपर जो है शरीर की वसा यानी कि चर्बी को उभारता है, बॉडी फैट को मेजर करता है। और जो स्किन फोल्ड कैलिपर होता है, ठीक है, यह फैट फ्री बॉडी फैट को मापन करता है। और इसमें स्किन फोल्ड कैलिपर द्वारा पकड़ बनाने के लिए जो मानक दाब होता है दस ग्राम प्रति मिलीमीटर वर्ग होता है, यानी दस ग्राम, दस मिलीग्राम प्रति एम एम स्क्वायर इसका दाब होता है। ये आपके उत्तराखंड एल टी ग्रेड में इस बार पूछा हुआ था। और जो स्किन फुल कैलिपर है वो कैलिब्रेटेड होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, पेशी खिंचाव का क्या कारण होता है? What causes muscles strain. तो अच्छा लिगामेंट तो खिंचाव नहीं है, पर्याप्त गर्माहट होगा तो खिंचाव नहीं होगा, संतुलित आहार होगा तो खिंचाव नहीं होगा, गुड फ्लेक्सिबिलिटी है तो खिंचाव नहीं होगा, एक्सेसिव पर्याप्त adequate warm up, balance diet, इस सब में अच्छा होगा। बट आपका एक्सेसिव ट्रेनिंग, आवश्यकता से अधिक आप ट्रेनिंग करेंगे, अत्यधिक प्रशिक्षण, तो यहाँ पे खिंचाव उत्पन्न हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे खिंचाव उत्पन्न हो जाएगा, यानी कार्य का अधिक बोझ बढ़ जाने पर स्थिति में प्रभावित मांसपेशी में समुचित ऑक्सीजन की आपूर्ति नहीं हो पाती, इसके फलस्वरूप मांसपेशियां खिंच जाती हैं। अत्यधिक प्रशिक्षण के दौरान ऐसी स्थिति उत्पन्न हो जाती है। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, हम स्टॉप बोर्ड कहाँ देख सकते हैं? तो दोस्तों हम स्टॉप बोर्ड जो है कहाँ पे देखते हैं? तो हम स्टॉप बोर्ड शॉर्ट पुट में देखते हैं। किसमें देखते हैं? शॉर्ट पुट में।
ठीक है, शॉट पुट गोला फेंक में हम स्टॉप बोर्ड देखते हैं, यहाँ पे उनतीस का बी हो जाएगा। और गोला फेंक में गोले का जो भार होता है पुरुषों के लिए सात दशमलव दो छः के जी यानी सोलह पाउंड और महिलाओं के लिए चार के जी यानी बारह पाउंड का होता है। हैमर थ्रो का भी सेम ही होता है, जबकि डिस्कस थ्रो का पुरुषों के लिए दो के जी, महिलाओं के लिए एक के जी। और भाला फेंक में भाला की लंबाई पुरुष भार जो है पुरुषों के लिए आठ सौ ग्राम, महिलाओं के लिए छः सौ ग्राम। क्वेश्चन नंबर तीस है, एक औसत कार्यशील महिला के लिए प्रतिदिन कितना प्रोटीन लेना उपयुक्त बताया गया है? How many protein in considered appropriate for a average working women consume daily. तो दोस्तों एवरेज महिला के लिए छियालीस ग्राम प्रोटीन की आवश्यकता होती है, जबकि एक कार्यशील महिला के लिए सड़सठ ग्राम, एक गर्भावस्था महिला के लिए एक सौ एक ग्राम एंड स्वतंत्र स्रावण समय एक सौ बारह ग्राम प्रोटीन आवश्यक है। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, प्रेरणा के सिद्धांतों में से कौन सा सिद्धांत जीव विज्ञान संबंधी अभिमुखता रखता है? Which are the theories of motivation has a biological और ओरिएंटेशन। तो बायोलॉजिकल पूछा है दोस्तों, तो यहाँ पे आपका मूल प्रवृत्ति का सिद्धांत हो जाएगा, जो आपको जीव विज्ञान संबंधी धारणा है, जो जन्म से विद्यमान होता है। तो दिए गए सिद्धांत में मूल प्रवृत्ति का सिद्धांत इंस्टिंक्ट थ्योरी जो है जीव विज्ञान संबंधी अभिमुखता है। यह सिद्धांत सभी प्रेरणा के सिद्धांतों की जड़ है। प्रेरणा के ड्राइव सिद्धांत विचार पर आधारित है, याद रखिएगा कि हम बायोलॉजिकल आवश्यकताओं को संचालित करते हैं, जैसे भोजन, पानी, आवास आदि। हमारे शरीर में व्यवहार की आवश्यकताएं संतुलित बनाती हैं। मानवीय सिद्धांत मानववाद का मनोवैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य है जो संपूर्ण व्यक्तित्व का अध्ययन करता है। तो मूल प्रवृत्ति जो जन्म से विद्यमान होता है। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, सीखना किस पर निर्भर करता है? दोस्तों सीखना जो है एकदम जन्म जन्म लेते बच्चा तो कुछ सीख नहीं सकता, जैसे जैसे उसका अंग परिपक्व होगा, विकसित होगा, यानी सीखने की प्रक्रिया जो है परिपक्वता पर, मैच्योरिटी पर निर्भर करती है। कैसे होती है? मैच्योरिटी पर। जैसे जैसे एक बालक परिपक्व होता जाता है, मैच्योर होता जाता है, वह नई नई क्रियाएं स्वयं ही सीखने लगता है। आयु बढ़ने से एक सामान्य बालक में परिपक्वता भी बढ़ती है और उसके सीखने की क्षमता में भी विकास होता है। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, शरीर रचना भाषा में हृदय की मांसपेशी को क्या कहते हैं? In anatomical terms the heart muscles in called. दोस्तों हम एनाटॉमिकल भाषा में हृदय को हम मायोकार्डियम कहते हैं। हृदय मांसपेशी को हम क्या कहते हैं? मायोकार्डियम। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, हृदय चारों ओर से घिरा होता है। दोस्तों हृदय तीन मांसपेशी परतों से मिलकर बना हुआ है, पेरिकार्डियम, मायोकार्डियम, एंडोकार्डियम। पेरिकार्डियम जो है वो जिसे हम एपिकार्डियम भी कहते हैं। प्रथम परत को हम एपिकार्डियम कहते हैं, जो पेरिकार्डियम के तीन परतों से मिलकर बना हुआ है, जिसके अंदर सीरस नामक द्रव भरा रहता है, जो हृदय के बाहरी आघातों से रक्षा करता है। तो यहाँ पे किससे घिरा होता है? पेरिकार्डियम से, ठीक है। तो दोस्तों ये था आज के सेशन में चौंतीस MCQ questions. I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। जो भी डाउट होगा कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए जिससे और लोगों तक वीडियो पहुँच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।